आयोध्या में भव्यदी पोटसव कारक्रिम की तैयारियां जोरो पर है इस बीच वहाँ एक फोटो प्रदर्शन की खूब चर्चा हो रही है जानकारी के मताबिक कलाकारों ने वहाँ सोलह जाकियों के माध्यम से भगवाया ने राम की कथा बताने की कोशिश की है साथ ही उनका डिजिटल प्रदर्शन भी LED स्क्रीन की मदद से किया जाएगा इसके लिए देश के अलग-अलग हिस्सों के साथ ही योरप समेत विदेशों से भी तस्वीरे जुटाई गई है राम नगर की राम निला तो प्रारम करके फिर हम मध्य प्रदेश की राम निला के चित्र ले आए उसके बाद गुजरात की फड़ सहले के चित्र लेके आए हैं और राम नाम लेखन की परंपरा जो 36 गल में जो टेटू गोदवाते हैं गोदवना पूरी सरीर पर राम निलिखवाते हैं उस तरह के प्रेड़ित होकर के हमने राम नाम लेखन के माधन से चित्रों को बनवाया और उनके लगबद 36 डिस्प्ले यहां पर हाएं इस बीच आयो उध्या में होने वाले दिपोटसव के लिए पूरे शेहर को सजाद गया गया है हर्मान गड़ी में भी सुबह से ही भक्तों की लंबी लंबी कतारे लग गई है असल में छोटी दिवाली यानि दिवाली से ठीक एक दिन पहले आयो उध्या में हनुमान जी का जन्मोटसव मनाया जाता है जिसकी वज़स से वहां उत्साह जोरो पर है इस मौके पर हर्मान गड़ी के संतों ने प्रधान मंत्री मूदी और मुख्य मंत्री योगी आदितिनात का शुक्रिया भी अदा किया साथ ही ये दावा भी किया किया ये उध्या में होने वाला दीपोटसव अपने आप में एतिहासिक सावित होगा क्योंकि 15 लाख दीप जलाने का टार्गेट रखा गया है इध्या में ये दिव्य और भव्य दीपावली इस बार फोने वाली है जिस परकार से भव दिप 51,000 से हमने शुरुआत किया था आज देखिए 17 लाख 17 लाख के अलावा और भी अन मंदिरों में 24 लाख दिये जलाएंगे इसके लेकर अपार उसा है अध्या के सादूसंद, अध्या के नरनारी, अध्या के आम जन्मानस, अध्या के रिशी, मुनी, मात्मा, मठ, मंदिर, सभी जगा हर सोर उल्लास है पिछले साल की तुलना में आयोध्या में दीपोत सब और भी भव्य होले वाला है 17 लाख दिये जला कर नया विश्वर रिकॉर्ड बनाये जाएगा रामकी पैडी और सर्यूरदी के 37 घाटो पर करीब 17 लाख दिये जलाए जाएंगे हर एक दिये को जलाने के लिए 40 मिलिग्राम तेल का इंतिजाम किया गया है पिछले साल भी आयोध्या में रिकॉर्ड दिये जलाए गये थे 9 लाख दिये जलाने का टार्गेट था जबकि 11 लाख दिये जलाए गये थे लेकिन उज्जेन दीपोटसब में रिकॉर्ड टूट गया था इसलिए इस बार पिछास्तन ने 15 लाख दिये जलाने का टार्गेट रखा है